नमस्कार मैं हूँ राहूल तिवारी और लेकर आया हूँ आपके लिए चंडिगड हर्याना पंजाब ही मार्चल और देश दुरिया एकुछ बड़ी खपरे चलिए एक नज़र डालते हैं ताज़ा हैड्लाइन्स पर पंजकुला पहुचे हर्याना के नमन्यूब भाजपा परदेश अध्यक्ष ओपी धनखड दिखाएंगे विस्तार से विधायकों की खरीद फरोष के मामले में केंदर मंत्री गजेंदर सिंख शिखावत को एस ओ जी का नोटिस चंडिगड के सेक्टर 32 की महीला स्ताफ नर्स ने फंदा लगा कर किया आत्मत्या पंजाब शिक्षा बोर्ड की बार्वी की कक्षा का परिणाम आज हो सकता है घो कोशित हर्याना करेगा कल केंदर सरकार के अध्यादेश 2020 के विरोध में हर्याना के किसानों ने किया परदर्शन शिमला की बठा कुफल मंडी में लैंड स्लाइट से सेब की पेटियां दभी लोगों में अफरात अफ्री का महल विकास दुबे मुटवेड मामले में 22 जुल संक्रमितों को होम आईसुलेशन की अनुमती विश्मे करोना से हालात गंभीर छे लाग से अधीक मौते संक्रमितों की संख्या एक दसंबलत 44 करोड के पार अब ख़बर विस्तार से पंचकुला सेक्टर दोस्थित भाजपा कारेले में धोल नगड़ों के साथ पूर मंत्री का किया भवय स्वागत इससे पहले धनकड बीजेपी किसान मोर्चे के राष्ट्रिया ध्यक्ष के पद पर कर चुके हैं कारेया राजस्थान में वाइरल ओडियो क्लिप मामले में S.O.G. ने गजेंदर सिंग शेखावत को नोटिस चारी किया है ओडियो क्लिप के मध्यम से कॉंग्रिस द्वारा यह दावा किया गया कि गहलोत सरकार को गिराने की शाजिश की गई चंडीगड की रहने वाली 26 वर्षे शादी शुदान स्टाफ नर्स ने संदिग्द हालात में घर में फंदा लगा कर अपनी जान दे दी जिसकी सूचना तुरंथ पुलिस को दी गई मौके पर पहुँच पुलिस ने शव को 32 अस्पताल में पहुँचाया जहां डॉक्टर नने से मरित घोशित कर दिया पंजाब शिक्षा बोर्ड ने बार्वी कक्षा का प्रिनाम घोशित कर दिया है जबकि हर्याना बार्वी कक्षा का प्रिनाम 21 जुलाई को घोशित करेगा बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंग ने जान करी दी केंदर सरकार की तरफ से किसानों के लिए लाए गए देहदेश 2020 का हरियानों के किसानों ने आज ट्रैक्टर पर काले घंडे लगा कर विरोध किया हरियाना के कई जीलों में किसान ट्रैक्टर लेकर एक जूट हुए वहीं तस्वीरे दिखा रहे हैं जीला कुरुक्षित्रा की जहां बवैन नाजमंडी वैशाबाद मारकंडा में किसानों ने अध्यादेश का विरुगोद किया इस परदर्शन में किसान यूनियन के परदेशा ध्यक्ष गुरुनाम सिंग चडूनी शामिल रहे पूरे पंजाब में बहुत सबर प्रतर्शन है और ये राजस्तान और उत्र प्रदेश तक फैल चुका है वहां से भी अच्छे प्रतर्शन की खबरे आ रही है और ये सरकार को संकेट है कि अगर सरकार जल्बी ये अध्यादेश वापिस नहीं लेती है किसानों भी बात रही मानती है तो यह जो अंदुलन है सरकार की कवनाइब की कील सकता है सरकार को प्रतर्शन करके से किमांग को पहुंच लाएं चाहिए और इस अगर सरकार देश को बेजने पर तुली हुई है देश को कमपनियों के हवाले करने पर तुली हुई है फिर इसका रजल्ट जो है वो गंभीर रूपधार्न करेगा और जो अगला अंदोन होगा वो बड़ा कड़ा अंदोन होगा जो सरकार को दाएगा रेलवे ने प्राइवेट सक्टर की मदद से चलाई जाने वाली ट्रेनों के लिए टाइम लाइन त्याय कर दी है इसके मुताबिक 2023 में प्राइवेट ट्रेनों का पहला सेट आएगा इसमें 12 ट्रेने होंगी रेलवे के मुताबिक सभी 151 ट्रेनों को 2017 तक पेश कर दिया जानकर एक अनुसार पहाड़ी से अचानक फल मंडी की छट पर पत्थर गिरने लगे जिससे वहां मौजूद लोगों में अफरा तफरी मच गई देखते ही देखते मलवा छट पर आ गया जिस कारण से वहां रखी सेब की पेटियां दब गई अब तक के लिए बस इतना इफिल लोटूगा आपके लिए देश दुनिया कुछ बड़ी खबरे लेकर तब तक के लिए धनेवाद ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना न भूले